हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RAJASTHAN ACADEMY पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों, second grade maths के अंतर्गत 2D यानी कि टू डायमेंशनल ज्योमेट्री के ऊपर बात कर रहा था और टू डायमेंशनल ज्योमेट्री के अंदर हमारा टॉपिक चल रहा था दोस्तों स्ट्रेट लाइन। और स्ट्रेट लाइन के अंदर मैं कल जो है लास्ट टॉपिक डिस्कस करके गया था कि एंगल बिटवीन टू लाइंस, यानी दो लाइनें अगर आपको दे रखी है तो उन दोनों लाइनों के बीच में जो कोण होगा, एंगल होगा, उसकी वैल्यू आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो। तो उसका आंसर क्या था दोस्तों, उसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट कर रहे थे हम, तो tan theta is equal to M one minus M two upon one plus M one M two, जहां एम वन और एम टू क्या है, जो दो लाइनें दी गई है उन दोनों लाइनों का स्लोप क्या है, स्लोप है। और स्लोप क्या होता है, तो इंक्लिनेशन जो भी होता है उसका टेंजेंट यानी कि टेन थीटा की वैल्यू। तो टेन थीटा बराबर था M one minus M two upon one plus M one M two, ठीक है। और अगर एम वन और एम टू जो है इक्वल है तो आप कहोगे कि दोनों लाइनें एक दूसरे के पैरेलल है। और अगर एम वन गुणा एम टू की वैल्यू माइनस वन आ जाती है तो आप कहोगे कि दोनों लाइनें जो है एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, यानी एक दूसरे के साथ में 90 डिग्री का कोण बनाती है। कितना, 90 डिग्री का, 90 डिग्री का एंगल बनाती है। समझ में आ गई बात। अब दोस्तों आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि जो भी विद्यार्थी Second Grade की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के मन में एक डाउट रहता है कि हम प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है वो हमें ना तो कोई कोचिंग सॉल्व करवाती है, ना कोई टीचर करवा रहे हैं, हम कहाँ से सॉल्व करें, ना उनकी बुक है। तो दोस्तों आप लोगों की वो जो टेंशन है वो ख़त्म कर दी गई है। किसके द्वारा, प्रवीण सर के द्वारा। और आप लोगों के लिए उसकी जो बुक है वो लॉन्च की जा रही है मेरे द्वारा, ई बुक। और वो ई बुक अगर आप लोग परचेज करना चाहते हो तो उसकी प्राइस जो है दोस्तों 80 से 100 के बीच रहेगी। और वो बुक अगर आपको परचेज करनी है तो आप अभी से ही जो है नीचे जो स्क्रॉल नंबर चल रहे हैं व्हाट्सएप के, वहाँ पर अपनी बुक बुक करवा दीजिए। अदरवाइज़ इसकी जो है हम लिमिटेड कॉपियाँ निकालेंगे, मतलब लिमिटेड जो है ई बुक्स बनने वाली है, तो उस वजह से फिर जो है सभी स्टूडेंट्स तक अगर नहीं पहुंचती है तो आप उसके खुद जिम्मेदार रहोगे, ठीक है। तो जिसको भी चाहिए हो अपनी उसके जो व्हाट्सअप नंबर है वहाँ अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए और अपनी कंफर्म बुक करवा लीजिएगा, ठीक है। और आपको पहले पैसे नहीं देने, जब बुक आए तभी पैसे देने हैं। और उस बुक की विशेषता क्या रहेगी वो सब चीज़ें जो है मैं अलग से जब बुक लॉन्च करूंगा तब बता दूंगा, ठीक है। चलिए आज की हम करते हैं क्लास की शुरुआत। तो अब जो है दोस्तों आप लिखेंगे नोट पॉइंट पहले, और पहला नोट पॉइंट आप लोगों के लिए है कल का जो पढ़ने के बाद हमारा आगे की शुरुआत हम कर रहे हैं, तो कल का पढ़ने के बाद आगे जो पॉइंट आता है नोट पॉइंट में पहला, वो आप लिखेंगे। पहला नोट पॉइंट है कि equation of, equation of family of lines, equation of family of lines parallel to a given line a x plus b y plus c is equal to zero. Equation of family, कौन सी इक्वेशंस की फैमिली? पैरेलल लाइन की। वो कैसे दी जाती है? तो मान लो एक लाइन है अगर आपकी a x plus b y plus c, तो इसके पैरेलल अगर दूसरी लाइन आपको लिखनी है तो इसके पैरेलल जो दूसरी लाइन होगी वो क्या होगी? तो a x plus b y plus c की जगह कोई अदर कांस्टेंट आ जाएगा, लैम्डा बराबर जीरो। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ ए एक्स और जो वाई है उसके जो कॉफिशिएंट है ए एंड बी वो पैरेलल लाइन के अंदर चेंज नहीं होते हैं, बाकी कांस्टेंट जो है वो चेंज होता है और उससे आप एक नई नई लाइन लिख सकते हो। समझ में आ गई बात? चलिए नेक्स्ट पॉइंट आपका आ जाता है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये भी, और ये है परपेंडिकुलर के लिए। तो equation of family, equation of family of lines, family of lines perpendicular, कैसी? Perpendicular to a given line, perpendicular to given line will be, will be B x, एक मिनट एक मिनट, अच्छा ये पहले हम जो है लाइन दे रखी है वो तो लिखी ही नहीं, तो गिवन लाइन है आपकी a x plus b y plus c is equal to zero will be, will be, तो उसके परपेंडिकुलर लाइन कौन सी हो जाएगी? B x minus a y plus lambda बराबर जीरो। क्लियर है बात? तो क्या है पॉइंट कि अगर आपको पैरेलल लाइन लिखनी है तो आप क्या करोगे, एक्स और वाई के जो कोएफिशिएंट है वो एग्जैक्ट रखोगे, केवल कांस्टेंट को चेंज कर दोगे तो आपकी जो है पैरेलल लाइन उसके निकल जाएगी। और अगर किसी लाइन के परपेंडिकुलर लाइन निकालनी है तो आप क्या करोगे दोस्तों, उसके एक्स और वाई के जो कोएफिशिएंट है उनको इंटरचेंज कर दोगे और वाई का जो कोएफिशिएंट बाद में आ रहा है वो नेगेटिव साइन के साथ आएगा। मतलब कि ए एक्स, देखो ए एक्स, एक्स का कोएफिशिएंट है ए, वाई का कोएफिशिएंट है बी, तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स का कोएफिशिएंट हो जाएगा बी और वाई का कोएफिशिएंट हो जाएगा माइनस ए। समझ में आ गई बात? मतलब इंटरचेंज करोगे लेकिन एक का जो वाई का कोएफिशिएंट बन रहा है उसका साइन भी चेंज करोगे। क्लियर है बात इतनी? चलिए अब बात करते हैं दोस्तों हम आगे, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट बात आ जाती है हमारे लेंथ, किसकी, परपेंडिकुलर अगर लेंथ निकालनी हो तो, तो आप लिखेंगे लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर, यानी आप जो है किसी भी लाइन के ऊपर या कहीं पर भी जो परपेंडिकुलर खींचते हो उस परपेंडिकुलर की लेंथ कैसे निकाली जाती है। कैसे, देखो जब हम ये सपोज करिए एक लाइन दे रखी थी और इसके ऊपर हमने ये एक परपेंडिकुलर डाल दिया, ठीक है। अब जैसे ही ये परपेंडिकुलर डाला है, मान लो ये P point से डाला, इस ए बी एक लाइन थी उसके ऊपर, तो ये जो परपेंडिकुलर डाला है इसकी लेंथ क्या होगी, वो कैसे निकलेगी, तो वो मैं यहाँ पर आपको फॉर्मूला बता रहा हूँ। तो आप इसके अंदर लिखेंगे दोस्तों length of, length of perpendicular from, length of perpendicular from a point, और वो पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आपको दे दिए गए x one comma y one, ठीक है, on a line, on a line A x plus B Y plus C बराबर जीरो will be, तो वो क्या हो जाएगी परपेंडिकुलर आपकी डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो जाएगी आपके A x one plus B Y one plus C, ठीक है, अपॉन में under root A square plus B square. समझ में आ गई बात, क्लियर है इतनी? तो ये क्या है पॉइंट, ये पॉइंट है कि आपके पास में कोई पॉइंट दे दिया गया P मान लो, और उसके निर्देशांक है x one comma y one, उससे आपने एक लाइन दे रखी थी ए बी जिसकी इक्वेशन है A x plus B Y plus C बराबर जीरो। तो उस पॉइंट से इस लाइन के ऊपर परपेंडिकुलर डाला, तो ये जो परपेंडिकुलर डाला है इस परपेंडिकुलर की लंबाई यानी लेंथ क्या होगी, तो वो निकालने के लिए आप क्या करोगे, उस लाइन के अंदर उस पॉइंट को पुट कर दो। उस पॉइंट को पुट करने पर एक कांस्टेंट आ जाएगा, अपॉन में under root A square plus B square यानी एक्स और वाई के कोफिशिएंट का स्क्वायर करके अंडर रूट निकालोगे। तो इसको जो है दोस्तों हम क्या कहेंगे, लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर। चलिए अब जो है दोस्तों आप लोगों को अगर ऐसा हो जाए कि कोई स्पेशल केस पूछ ले, और स्पेशल केस ये है कि लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर कहाँ से, तो लेंथ ऑफ perpendicular from origin, यानी कि ओरिजन से अगर आपको परपेंडिकुलर की डिस्टेंस पूछ रहा है तो ओरिजन के निर्देशांक क्या होते हैं, कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, जीरो कोमा जीरो। तब आपके परपेंडिकुलर की लेंथ कितनी हो जाएगी, तो length of perpendicular from origin zero comma zero will be, तब आपके क्या हो जाएगा, mod of C upon under root A square plus B square. क्यों, एक्स और वाई जीरो है तो ए एक्स और बी वाई तो हो जाएंगे टाटा बाय बाय फिट्टूस, बचा क्या बेचारा सी, तो सी अपॉन में under root A square B square का अंडर रूट। समझ में आ गई बात। चलिए ये था आपका क्या, लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर। अब ये लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर तो हमने निकाल दिया, अब जो ये लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर है इसके अलग अलग दोस्तों यूज है, उन यूज के लिए हम लिख रहे हैं पहला नोट पॉइंट। तो पहला नोट पॉइंट आपके सामने है दोस्तों, अगर आपको दो लाइनें दी जाए, यानी कि आप लिखोगे दोस्तों अब distance, distance between two parallel, दो पैरेलल आपको लाइन दे दी गई, ठीक है, क्या दे दी गई, दो पैरेलल लाइंस दे दी गई। एक लाइन है आपकी A x plus B Y plus C one, कोई कांस्टेंट होगा, एंड दूसरी लाइन अब इसके पैरेलल है तो वो लाइन क्या होगी, A x plus B Y plus C two बराबर जीरो, ठीक है। तो इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच में will, will be, तो ये दो पैरेलल लाइन है A x plus B Y plus C one और एक है A x plus B Y plus C two. तो इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच में अगर आपसे डिस्टेंस पूछी जा रही है तो वो डिस्टेंस जो है दोस्तों हो जाएगी आपके mod of C one minus C two upon में अंडर रूट डिवाइड करके क्या आ जाएगा दोस्तों, एक्स का और वाई के कोफिशिएंट का स्क्वायर, यानी A x square plus B square का अंडर रूट। समझ में आ गई बात। ये क्वेश्चन ऐसा है, ये एक आपके पर पैरेलल लाइन मान लो और एक ये दो लाइनें हैं, ये दोनों एक दूसरे के क्या है, पैरेलल है, और पैरेलल है तो इन दोनों के बीच में जो ये डिस्टेंस आपको दिख रही है, देखो ये लाइन तो मान लो है आपकी A x plus B Y plus C one बराबर जीरो, और ये लाइन है आपकी A x plus B Y plus C two बराबर जीरो।
इन दोनों लाइन के बीच में मान लो परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस है वो है आपकी डी, तो ये है आपके डी की वैल्यू। समझ में आ गई बात? तो दो पैरेलल लाइन के बीच में आप कैसे डिस्टेंस निकालोगे? क्लियर है आपका फॉर्मूला? बिल्कुल। तो ये फॉर्मूला आपको याद भी रखना है, केवल यहाँ पर सुन लेने से कुछ नहीं होने वाला है बेटा, ठीक है, ये याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट हमारा जो कॉन्सेप्ट आता है दोस्तों वो भी इसी से रिलेटेड है, सेकंड नॉट पॉइंट है। क्या है? सेकंड नॉट पॉइंट है। चलिए, तो सेकंड नॉट पॉइंट क्या कहता है कि area of area of a parallelo parallelogram यानी कि समांतर चतुर्भुज, ठीक है। तो area of parallelogram with sides with sides, उसकी साइड है एक लाइन पर, साइड्स क्या होती है? लाइन होती है। तो उन लाइंस की इक्वेशन अगर दे दी जाए, जैसे एक लाइन का इक्वेशन दिया M one x plus C one, पहली लाइन है। दूसरी लाइन आपको दी गई y is equal to M one x plus C two, ठीक है। एंड थर्ड लाइन दी गई आपको M two x plus D one, और तीसरी लाइन आपको दी गई है M two x plus D two. Clear है? Will be, तो क्या होगी वो? तो उसका एरिया देखो, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम जिसकी साइड्स की इक्वेशन हमें दी गई है y बराबर M one x plus C one, एक है y बराबर M one x plus C two, एक है y बराबर M two x plus D one, एक है y बराबर M two x plus D two. इसका एरिया जो है वो क्या होगा? तो इसका एरिया होगा दोस्तों आपके P1 गुणा P2 बटे साइन थीटा। क्या होगा? P1 गुणा P2 upon में साइन थीटा। क्लियर है? अब ये P1 और P2 क्या है सर? तो ये मैं बता रहा हूं बेटा, शांति रख। पहले डायग्राम बना देता हूं आपके सामने, तो आपको जो है थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा कि हम किसकी बात करने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो मैं ये जो है इधर आपके सामने डायग्राम बना देता हूं। ये आपका है पैरेललोग्राम, जिसके अंदर मान लो इसकी इक्वेशन है y बराबर M two x plus D two, तो ये वाली लाइन हो जाएगी y बराबर M two x plus D one. Clear है? ठीक, क्योंकि ये और ये लाइन दोनों एक दूसरे की क्या होती है? पैरेलल। ऐसे ही ये भी कौन सी, देखो इनका नामकरण करें तो ए बी सी डी, तो ए डी बी सी एक दूसरे के पैरेलल है। ऐसे ही ए बी और सी डी भी एक दूसरे के पैरेलल होगी। तो ये क्या होगी?
Y बराबर M one X plus C one, तो ये हो जाएगी y बराबर M one X plus C two. Clear है बात? ठीक है, तो ये आपका हो गया पैरेललोग्राम। इस पैरेललोग्राम का एरिया जो है वो होता है क्या, P one P two upon sine theta, ये मैंने आपको बताया था। लेकिन हमारे पास पी वन पी टू वगैरह कुछ भी नहीं है, हम तो इसके जो कांस्टेंट है ये C one C two D one D two इससे लिखेंगे, और इससे जो फॉर्मूला आता है वो आ जाता है आपके C one minus C two गुणा D one minus D two upon में क्या आ जाएगा दोस्तों, M one minus M one minus M two. Clear है बात? ठीक है, ये हो गया आपके पैरेललोग्राम का एरिया। कैसे निकला दोस्तों, तो केवल और केवल जो लाइनें दे रखी है उन लाइन के इक्वेशन में जो कांस्टेंट है उनसे और उनके स्लोप से ही जो है हमने क्या कर लिया, पैरेललोग्राम का एरिया निकाल लिया। क्लियर है बात? तो ये फॉर्मूला अगर आपको याद रहेगा तो आपका इजीली ही जो है दोस्तों आंसर आ जाएगा किसी भी पैरेललोग्राम का एरिया निकालने को बोले तो। ठीक, तो फॉर्मूला क्या है, C one minus C two into D one minus D two, यानी कि आमने सामने के जो कांस्टेंट है उनका डिवाइड करो और ऊपर नीचे के, भाई ये दोनों साइड एक दूसरे के आमने सामने ए बी और सी डी इनके कांस्टेंट का डिफरेंस और ए डी और बी सी इन दोनों का डिफरेंस अपॉन में इनके जो आपके स्लोप आ रहे हैं एम वन और एम टू उनका डिफरेंस, बस आंसर आ गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट दोस्तों आपका आता है फुट ऑफ परपेंडिकुलर के बारे में। अभी हमने क्या पढ़ा, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम निकालना सीख लिया। अब हम पढ़ने जा रहे हैं फुट ऑफ परपेंडिकुलर, और जिससे जो है दोस्तों आपके कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, तो आप लिखेंगे फुट ऑफ परपेंडिकुलर। ठीक है, तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर होता क्या है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो आप लिखेंगे लेट फुट ऑफ परपेंडिकुलर, मैं बता रहा हूं क्या होता है। Let foot of perpendicular drawn from P, जो कि है X one Y one, and the on the sorry on देखो let foot of perpendicular drawn from point this, इस पॉइंट से आप जो है फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे किसके ऊपर, on the line, on the line A X plus B Y plus C is equal to zero, B एम, और एम पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट्स है अल्फा एंड बीटा, यानी कि आपके पास में एक लाइन है A x plus B Y plus C बराबर जीरो, उसके ऊपर आप क्या कर रहे हो, एक पॉइंट है जो P x one comma y one, उससे आप परपेंडिकुलर के ऊपर फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हो। और फुट ऑफ परपेंडिकुलर का मतलब क्या है दोस्तों, फुट ऑफ परपेंडिकुलर का मतलब केवल इतना है, देखिए ये आपकी लाइन दे दी, इसके ऊपर आपने ये परपेंडिकुलर डाल दिया, तो जो ये परपेंडिकुलर डाला है जहां एग्जैक्ट ये दोनों एक दूसरे से कट करेंगे, इस पॉइंट को यहां हम इसको कह रहे हैं एम, अल्फा बीटा इसके निर्देशांक है, और इसी पॉइंट को कहा जाता है आपका क्या दोस्तों, फुट ऑफ परपेंडिकुलर। समझ में आ गई बात। और इस लाइन की जो इक्वेशन है वो क्या है हमारी, A x plus B Y plus C बराबर जीरो। कौन से पॉइंट से आप परपेंडिकुलर डाल रहे हो, तो वो पॉइंट है पी ऑफ, जिसके कोऑर्डिनेट्स है x one and y two. ठीक है, समझ में आ गई बात। तो पॉइंट है x one comma y one, उससे हम परपेंडिकुलर डाल रहे हैं एक line A x plus B Y plus C के ऊपर, जो उसको इंटरसेक्ट करेगी पॉइंट एम के ऊपर, और जो ये एम पॉइंट है इसके निर्देशांक है अल्फा बीटा। ठीक है, और इस पॉइंट को हम कह रहे हैं फुट ऑफ परपेंडिकुलर। समझ में आ गई बात, क्लियर है आपके। चलिए अब जो है दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे तो सर ये फुट ऑफ परपेंडिकुलर तो आपने बता दिया क्या होता है, लेकिन हमें अगर जो ये foot of perpendicular alpha beta निकालने को बोला जाएगा तो हम क्या करेंगे या इसका यूज कैसे किया जाएगा। तो इसके दोस्तों आपके पास में तीन मेथड है। कितने मेथड है? तीन मेथड में आपको अलग अलग लिखाने वाला हूं। ठीक है, चलिए तो आप सबसे पहले लिखेंगे मेथड फर्स्ट। और मेथड फर्स्ट क्या है, तो मेथड फर्स्ट है दोस्तों get equation of line perpendicular to given to given line A x plus B Y plus C बराबर जीरो। आप जो है सबसे पहले क्या करिए, ये जो परपेंडिकुलर लाइन है ना हमारी पी एम, इसकी आप इक्वेशन निकालिए। ठीक है, समझ में आ गई बात। उसके बाद में एंड फिर हम क्या करेंगे, passing passing through through given point, passing through given point P, जिसके निर्देशांक है P और X one comma Y one, its points, its points of intersection, point of intersection with, with given line, with given line will be, will be foot of perpendicular. मतलब आपके पास में देखिए दोस्तों क्या बोल रहा है, फुट ऑफ परपेंडिकुलर जो निकालना है तो उसके तीन मेथड है। पहला मेथड ये कह रहा है कि आप सबसे पहले जो लाइन ऑफ जो आपकी इक्वेशन है उसका आप क्या निकालिए दोस्तों, सॉरी जो आपके पास लाइन है ना पीएम, उसकी आप क्या करिए इक्वेशन निकालिए। क्या करेंगे, इक्वेशन निकालेंगे। इक्वेशन निकालने के बाद में आप क्या करेंगे दोस्तों, इक्वेशन निकालने के बाद में जो है हमारे पास में उस लाइन की इक्वेशन आ गई और एक हमारे पास ऑलरेडी लाइन थी जिसके ये परपेंडिकुलर है, उन दोनों लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट होगा, वही तो क्या है ये एम है। तो वहाँ से आपका इंटरसेक्शन पॉइंट आते ही हमारे पास एम के निर्देशांक निकल करके आ जाएंगे। ठीक है, चलिए सेकेंड मेथड क्या कहता है, तो सेकेंड मेथड कहता है कि स्लोप ऑफ पीएम, यानी कि जो पीएम लाइन का स्लोप है उसका मल्टीप्लाई करेंगे हम माइनस ए अपॉन बी से, और वो आ जाना चाहिए आपके माइनस वन। क्या आ जाना चाहिए, माइनस वन आ जाना चाहिए। फिर माइनस वन आएगा एंड अल्फा बीटा जो है वो सेटिस्फाइंग, सेटिस्फाई करने चाहिए, यानी satisfying A X plus B Y plus C बराबर जीरो। तो हमारे पास एक इक्वेशन आई यहाँ से और दूसरी इक्वेशन आई हमारे पास यहाँ से। फिर हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, यानी कि solving first and second, solving first and second equation, we get, we get M point, जिसके निर्देशांक है अल्फा बीटा। ये क्या है सेकेंड मेथड। सेकेंड मेथड कहता है कि पीएम और आपकी जो ये लाइन है ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, और अगर दो लाइनें परपेंडिकुलर है तो उन दोनों लाइनों के स्लोप का मल्टीप्लिकेशन कितना आएगा, माइनस वन आएगा। और अगर उनका मल्टीप्लीकेशन माइनस वन आएगा, तो एक इक्वेशन यहाँ से आ जाएगी। दूसरी बात यह है कि जो ये पीएम लाइन है ये किसको सेटिस्फाई करेगी, इस एम पॉइंट को, तो इसको सेटिस्फाई करेगा कौन, ये लाइन भी सेटिस्फाई करेगी क्यों इंटरसेक्शन है। तो ये जो एम पॉइंट है ये इस परपेंडिकुलर लाइन में भी उपस्थित है और ये जो लाइन दे रखी है आपकी A X plus B Y plus C इसमें भी उपस्थित है, तो दोनों में उपस्थित है तो दोनों को सेटिस्फाई करेगी। तो अगर अल्फा बीटा इसको सेटिस्फाई करता है किसको, A X plus B Y plus C बराबर जीरो को, तो दो इक्वेशन आ गई हमारे पास। इन दोनों इक्वेशन को जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास अल्फा और बीटा की वैल्यू निकल करके आ जाएगी, और अल्फा बीटा ही तो हमें निकालना था, अरे अल्फा बीटा ही तो हमें निकालना था। समझ में आ गई बात, क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। तो आगे की ओर बढ़ते हैं, हमारा थर्ड मेथड। कौन सा मेथड, थर्ड मेथड। तो ये मेथड आपका थर्ड बात करते हैं। मेथड थर्ड क्या कहता है कि alpha minus X one upon में ए बराबर होगा beta minus Y one upon B, ठीक है, और ये इक्वल होगा minus of A X one plus B Y one plus C upon में क्या आ जाएगा दोस्तों आपके A square plus B square. इसको आप जो है शॉर्ट मेथड समझ सकते हो, ठीक। तो मेथड थर्ड क्या कहता है, अल्फा माइनस एक्स वन, यानी कि जो पॉइंट ऑफ आपके जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर का पॉइंट निर्देशांक है उसमें से आप माइनस करोगे जिस पॉइंट से परपेंडिकुलर डाला उसको, और डिवाइड कर दोगे लाइन जो दे रखी है उसके एक्स कॉफिशिएंट से। फिर दूसरे वाले में beta minus Y one upon B, और फिर आप क्या कर दोगे, जो पॉइंट जिससे आप परपेंडिकुलर डाल रहे थे उसको उस लाइन में पुट कर दोगे और उसका डिवाइड कर दोगे एक्स और वाई के कोफिशिएंट के स्क्वायर के सम से। तो आपके पास में जो है दोस्तों क्या आ जाएगा, आपका foot of perpendicular alpha beta के निर्देशांक जो होंगे, अल्फा बीटा की वैल्यू जो होगी वो निकल कर आ जाएगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है आपके। चलिए अब बढ़ते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर, और, और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है आपका इमेज। किसके बारे में बात कर रहे हैं, image of a point. Image of a point in a line, यानी कि आपके पास एक लाइन दे रखी है और उस लाइन के अंदर किसी भी पॉइंट का अगर आपसे इमेज निकालने को बोला जाए तो आप क्या करोगे, क्या बोला जाए, इमेज निकाल कर बताइए तो आप क्या करोगे। समझ में आ गई बात। तो हम इमेज निकालना सीखेंगे एक पॉइंट का, किसमें, एक लाइन के अंदर। समझ में आ गई बात। चलिए तो अब आप जो है दोस्तों इसमें लिखेंगे कि इफ इमेज, एक सेकेंड एक second, if image if image of कोई पॉइंट ले लेते हैं हम, ठीक है, if image of x one comma y one in the line, in the line, और जो लाइन है उसकी इक्वेशन है a x b y plus c बराबर जीरो इज, वो मान लो आपके क्या है दोस्तों, इमेज क्या है x two comma y two, ठीक है। Then आप क्या करोगे, x two minus x one upon a बराबर y two minus y one upon b बराबर माइनस टू गुणा a x one plus b y one plus c upon में क्या कर दोगे, डिवाइड कर दोगे a square plus b square से। समझ में आ गई बात। इस कहने का मतलब क्या है, अगर हम इसको डायग्राम से थोड़ा समझने का प्रयास करें तो ये मान लो एक लाइन दे दी गई और यहाँ पर मान लो एक पॉइंट है हमारा P जिसके निर्देशांक है x one comma y one, ठीक है, और इसका इस लाइन के रेस्पेक्ट में हमने जो है इमेज निकाला तो हमें यहाँ पॉइंट मिला जिसके निर्देशांक है x two comma y two. समझ में आ गई बात। तो आपका जो है देखिए इसको मिलाते हैं हम और ये भाई ये दोनों मिलेंगे तो सही, तो मिला दो इनको, ये लो ऐसे। अब ये अगर मिल रहे हैं तो यहाँ क्या हुआ होगा, परपेंडिकुलर बना ही होगा, और इस पॉइंट को हम कह सकते हैं क्या, फुट ऑफ परपेंडिकुलर। तो इसके निर्देशांक मान लो अल्फा बीटा है और इस लाइन की इक्वेशन मान लो आपके पास a x plus b y plus c बराबर जीरो, ठीक है। तो image of a point in a line, एक पॉइंट है उसकी इमेज निकालनी है किसी लाइन में, तो आप जो है कैसे निकालोगे, इस फॉर्मूले से जो मैंने आपको लिखवा दिया है। फॉर्मूला क्या कहता है कि x two minus x one upon a, y two minus y one upon b, और फिर आप जो पॉइंट का इमेज निकालना चाहते हो उसको आप उस लाइन के अंदर पुट कर दो, तो a x one plus b y one plus c, और उसका डिवाइड कर दो एक्स और वाई के कॉफिशिएंट के स्क्वायर से, यानी a square plus b square, और मल्टीप्लाई माइनस टू से। यहाँ पर जब आप इसको सॉल्व करोगे, एक बार देखो इसको और इसको बराबर रखना, एक बार इसको और इसको बराबर रखना, तो आपके पास एक्स वन और सॉरी एक्स टू और वाई टू की जो वैल्यू है वो निकल करके आ जाएगी। और जो एक्स टू और वाई टू होगा वही तो हमारा क्या होगा दोस्तों, अरे एक्स टू वाई टू ही तो हमारा क्या होगा, क्या होगा एक्स टू वाई टू दोस्तों बताइए जल्दी से। अरे एक्स टू वाई टू ही तो इमेज है किसी भी पॉइंट का उस लाइन के अंदर। समझ में आ गई बात? इतनी बात क्लियर है आप लोगों के लिए? तो चलिए दोस्तों अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है हमारा एक लास्ट कॉन्सेप्ट रहा है position of two point with respect to एक लाइन। मतलब आपको जो है दो पॉइंट दिए जाएंगे, उनकी पोजीशन निकालना सीखेंगे एक लाइन के रेस्पेक्ट में, और उसके बाद में मैं आपको जो है जितना भी अभी तक पढ़ा दिया स्ट्रेट लाइन का उन सभी कॉन्सेप्ट से मिला करके कुछ क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। ठीक है, एक सेकेंड रुकिए, इसको मैं थोड़ा सा शिफ्ट कर देता हूँ, फिर हम क्लास का करते हैं दी एंड। ठीक है, चलो ये, ये इधर आ जाएगा। अच्छा ये भाई साहब आ रहे हैं, आ रहे हैं, ठीक है, ये लो। ठीक है, चलिए दोस्तों तो अब मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। आप सभी लोग अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिएगा and love you all of you. और अगर आपको बुक चाहिए है तो दोस्तों प्लीज़ पहले ही जो है अपनी बुक पहले ही रजिस्टर करवा दीजिए, फिर बाद में आप बोलोगे तो हम बाद में कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमारे पास जो सॉफ्टवेयर है दोस्तों उसकी एक लिमिट है और वहाँ हमें जो है एडवांस पेमेंट देना है। तो हम पहले ये देख रहे हैं कि कितने स्टूडेंट्स की डिमांड है, जितने चाहिए हो <coughs> उतनी ही हम बुक है बनवाए आप लोगों के लिए। ठीक है, चलिए धन्यवाद दोस्तों।